आज हमारा एक मात्र देश होगा पूरी दुन्या में. जो कृप्तो करेंशी बिल आने से पहले क्रप्तो टैक्स लगा देता है. और एक मात्र वित्मंत्री होंगी इस देश में, जो कहती है बता नहीं लीगल है या इल-ई-लीगल है और वो मैं अभी नहीं बता सकती हूँ, जब crypto currency regulation आएगा तब हम बात करेंगे, पर हम उस पर tax जरूर लगाएंगे, हम उस पर tax भी लगाएंगे, हम उस पर TDS भी लगाएंगे, जिस तरीके से बताया गया, इस पर tax लगाओ, tax लगाओ, tax लगाओ, और बढ़ाओ, क्योंकि बा अगर किसी देश को सबसे ज़्यादा फाइदा हुआ, वो भारत के बच्चों को फाइदा हुआ, आज हम लो बड़े-बड़े leadership roles में हैं, दुनिया भर में leadership roles में हैं, तो उसका फाइदा हमारे युवाओं को हुआ, तो बार बार ये कहना, कि ये जो है बहुत ही गंदी ची कुछ चूज करना चाह रहे हैं, तो उनको रोक जाने की कोशिश की जाती है, अगर रोकते ने हैं, तो कि आम घर के बाहर निकाल देंगे, तो ये विल्कुल वही हालत होरी है क्रिप्टों के साथ, क्योंकि हम नहीं समझ पा रहे हैं, कि क्या है, उसके मंशा क्या है, इंटे आपको भी डिस्रप करेगी, और हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम उस technology के आगे बनकर एक regulatory framework बनाए और इससे हम घबराए नहीं, आज जब इंटनेट आया, अगर फादा हुआ तो हमारे ही देश्वासियों को हुआ, पर दो किस बात का होता है, क्योंकि हम उनके लिए एक इकोस्टम नहीं बना पाए, उस वज़े से वा दूसरे देशों में जाकर, आज आप California, United States, Europe, आज आप देख लिए, जो जो बड़ी multi-nationals है, technology-related companies है, उसको है, हमारे इंडिन जी करते हैं, तो आज वही तैलन अगर हमारे देश में इसी देश में इसी देश में इसी अपाव टिए आप कर självे च्प्र बड़ीक्रा, आज अपाविक अपाव में इस सुले में आप भेज़ जो सूने कर दो जो जाए, को एंचे इसी दो से घुम एक भे टूमзд Frankfurt ऑन भी ऑनानो प्तार हमारे उसको करते हैं, ह। आप्यम्सलिक जो डिए आपी एंपने प्राव.